शहद का मीठा स्वाद जवान पर यूं चढ़ा कि बचपन में ही मधुमक्खियों के छत्तों में हाथ डालने का शौक पाल लिया। यह कहानी है सत्तर के दशक के शुरुआती दौर में Ranchi के LAPUNG प्रखंड स्थित दरमी टोली गांव की। हम बात कर रहे हैं महालेखा कार्यालय से सेवानिवृत्त SARAN ORAON की, जिनकी उम्र अब सत्तर के पार है। समय के साथ जब शहद की कीमत समझ आई तो इन्होंने इस शौक को व्यवसाय का रूप देने की ठानी। जरूरी प्रशिक्षण पाकर छोटे स्तर पर शुरू किए गए इस कारोबार ने उन्हें कभी निराश नहीं किया।
आप लोग का सब बक्सा में हम जहीं से भी हो मधुमक्खी ला करके डाल देंगे और हम ही उसको आप लोग को छुड़ा देंगे, सब कुछ करेंगे, ऐसा आश्वासन किए।
शुरुआती दौर में जरूरी उपकरणों की किल्लत जब आड़े आई तो इन्होंने अपने हौसले को कम नहीं होने दिया। देशी जुगाड़ और अपने हाथों के हुनर से अपने मंसूबों को अंजाम तक पहुंचाकर ही दम लिया।
फिर कांटी उटी लिए, लोहार के पास जा करके एक ड्राम में लकड़ी अटकाने के लिए फिट कराए और उसके बाद मशीन बनाए और।
शरण का कुनबा आज काफी बड़ा हो गया है और सैकड़ों लोग उनके शौक के मुरीद हैं। समय के साथ इस शौक का दायरा बढ़कर एक बड़े व्यापार का रूप ले लिया है और इलाके के लोगों के लिए यह जीवन यापन का जरिया भी बन चुका है।
दीवार में या घड़ा में हम लोग पालते थे। बहुत दिन तक वो सब करके आ रहे थे, लेकिन अभी बक्सा उक्सा हम लोग को मिला तब।
SARAN ORAON से मधुमक्खी पालन का गुर सीखकर आज कई शहद के सफल व्यापारी कहला रहे हैं। जन्मजात दिव्यांगता के बावजूद इलाके में जिस तरह इन्होंने मीठी क्रांति लाने की जोरदार कोशिश की है, वह काबिले तारीफ है। राजधानी Ranchi से साठ किलोमीटर दूर दरमी टोली में उरांव परिवार ने मधुमक्खी पालन के जरिए जो अलख जगाई है, उसकी खुशबू पूरे गांव में फैली है और इन जैसे लोगों ने यहाँ पर पूरे गांव में इस तरह से बक्से बनाए हैं और उसके बाद हनी का उत्पादन यहाँ बड़े पैमाने पर लोग कर रहे हैं, जिससे पूरा गांव आत्मनिर्भर होने के कगार पर है।